हेलो फ्रेंड्स, STUDY BOOM में आपका स्वागत है। तो STUDY BOOM के साथ 2020 खेलिए और अपना प्रिपरेशन का लेवल टेस्ट कीजिए। तो आज का टॉपिक है वैदिक युग, जिससे संबंधित 20 प्रश्न का ये श्रृंखला है। 20 प्रश्न को लेकर आए हैं, तो ये आपके लिए एक चैलेंज है। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप अपने प्रिपरेशन का लेवल जानने के लिए आपको एमसीक्यू क्वेश्चन करने होते हैं। तो STUDY BOOM का एक प्रयास है कि 20-20 प्रश्नों की श्रृंखला लिया जाए हर टॉपिक पे, विशेष टॉपिक पे, जहाँ से क्वेश्चन आने की संभावना अधिक होती है। तो STUDY BOOM से जुड़े रहिए और STUDY BOOM के साथ 2020 खेलिए। तो शुरू करते हैं आज का 2020। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस वैदिक साहित्य में वर्ण प्रणाली वर्ण प्रणाली पर चर्चा हुई थी? आप जानते हैं कि चार वेद हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। आपके पास ये चार ऑप्शन हैं, तो आप बताइए कि किस वेद में वर्ण प्रणाली पे चर्चा हुई है। Option A Rigveda, option B Samaveda, option C Yajurveda या ऑप्शन डी अथर्ववेद। तो इसका सही आंसर है ए ऋग्वेद। ऋग्वेद में वर्ण प्रणाली की चर्चा हुई है। प्राचीन भारतीय समाज में जो चार वर्ण थे, ब्राह्मण, क्षत्रिय, शूद्र और वैश्य, उसे ही वर्ण प्रणाली कहा गया है। जो समाज चार वर्णों में विभक्त था वो ऋग्वेद में उसकी चर्चा हुई थी। तो चलते हैं, अगला बाउल डालते हैं। अगला क्वेश्चन है, गायत्री मंत्र का उल्लेख किस वेद में किया गया है? आपके पास वही चार ऑप्शन हैं। पहला ऑप्शन ऋग्वेद, दूसरा ऑप्शन सामवेद, तीसरा ऑप्शन यजुर्वेद और चौथा ऑप्शन अथर्ववेद। तो इस गेंद पे आप क्या करेंगे, डॉट होगा या सिक्स मारेंगे। तो गायत्री मंत्र का वर्णन ऋग्वेद में किया गया और इसका सही आंसर ए होगा। ऋग्वेद में गायत्री मंत्र का वर्णन किया गया है, जो कि सूर्य के सावित्री रूप को समर्पित है। और हम बता दें कि गायत्री मंत्र की रचना विश्वामित्र ने की थी। तो क्वेश्चन से जुड़े हुए भी कुछ फैक्ट इसमें बताए जाएँगे। तीसरा बाउल, पूर्व वैदिक या ऋग्वैदिक संस्कृति का काल किसे माना जाता है? तो वैदिक युग का जो काल है, आपके पास ये चार ऑप्शन हैं, 1500 ईस्वी से 1000 ईस्वी पूर्व, या 1000 ईस्वी पूर्व से 600 ईस्वी पूर्व, या 600 ईस्वी पूर्व से, सॉरी ये 600 ईस्वी है, ईस्वी पूर्व नहीं है, 600 ईस्वी पूर्व से 600 ईस्वी, या इसका काल निर्धारित नहीं किया गया है। तो ये तीन ऑप्शन हैं और क्वेश्चन है पूर्व वैदिक या ऋग्वैदिक संस्कृति का काल किसे माना जाता है? तो इसका भी सही आंसर है ए, पंद्रह सौ ईस्वी से पंद्रह सौ ईस्वी पूर्व से एक हज़ार ईस्वी पूर्व को ऋग वैदिक काल माना गया है या पूर्व वैदिक काल माना गया है। और जो बी ऑप्शन है एक हज़ार ईस्वी से छः सौ ईस्वी पूर्व, एक हज़ार ईस्वी पूर्व से छः सौ ईस्वी पूर्व, यह उत्तर वैदिक काल इसे माना गया है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? पहला ऑप्शन है वीर या योद्धा, दूसरा ऑप्शन है श्रेष्ठ या कुलीन, तीसरा ऑप्शन है यज्ञकर्ता या पुरोहित, और चौथा ऑप्शन है विद्वान। तो इस बॉल को आप ध्यान से खेलें और इसका आंसर हो जाएगा बी। आर्य शब्द का अर्थ होता है श्रेष्ठ या कुलीन, जो दूसरों से ज़्यादा श्रेष्ठ हो उसे आर्य कहते हैं। चलिए पांचवा ओवर, सॉरी पांचवा बॉल। प्रारंभिक आर्यों के बारे में निम्न कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है? क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ें, सही नहीं है यानी कि कौन सा कथन गलत है। तो इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है वे संस्कृत बोलने वाले थे, बी ऑप्शन है वे घुड़सवारी किया करते थे, सी ऑप्शन है वे कई झुंडों में भारत आए पहुँचे, और चौथा ऑप्शन है वे मुख्यतः नगरों में निवास करते थे। तो इसमें कौन सा सही नहीं है यानी कि कौन सा गलत है? तो पहला ऑप्शन जो है वो संस्कृत बोलने वाले थे, ये बिल्कुल सही आंसर है, वो संस्कृत बोलते थे। वे घुड़सवारी किया करते थे, तो भारत में घोड़ा लाने का श्रेय भी आर्यों को ही जाता है। जो घोड़ा है भारतीय पशु नहीं माना जाता है, आर्य भारत लेकर आए थे। और वे कई झुंडों में भारत आए, समूह बना बना के आए, गुटों में आए, ये भी सही है आर्यों के बारे में। और वो मुख्यतः नगरों में निवास करते थे, ये बिल्कुल ही गलत है। आर्य नगरों में नहीं बल्कि कबीले के रूप में गाँव में निवास करते थे। तो क्वेश्चन में पूछा गया कौन सा गलत है यानी कि कौन सा सही नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, वे मुख्यतः नगरों में निवास करते थे, ये बिल्कुल गलत है। तो चलिए छठा बॉल और इस ओवर का आखिरी गेंद। उत्तर वैदिक काल में लिखे गए ग्रंथों का सही क्रम कौन सा है? उत्तर वैदिक काल में ग्रंथों की जो रचना हुई है, वेद, उपनिषद, ब्राह्मण और आरण्यक, तो ये चार ग्रंथ उत्तर वैदिक काल में लिखे गए हैं। इसका सही क्रम क्या है, किस क्रम में लिखे गए थे? आपके पास चार ऑप्शन है। तो ये थोड़ा डिफिकल्ट बॉल हो गया, क्या इसे डक कर दें? ऐसे इसका सही आंसर है ए। सबसे पहले वेदों की रचना हुई, फिर ब्राह्मण निकाय जो था उसकी रचना हुई, फिर अरण्यक की रचना हुई, फिर उपनिषद की रचना हुई। तो इसका सही क्रम ए हो जाएगा।
सातवां क्वेश्चन या सातवां बॉल इस ट्वेंटी ट्वेंटी का। इस ट्वेंटी ट्वेंटी में आपका परफॉर्मेंस देखते हैं कितना होता है। तो सातवां प्रश्न है, भारत के राज्य चिन्ह में प्रयुक्त होने वाले शब्द सत्यमेव जयते। भारत के राज्य चिन्ह में लिखा जाता है सत्यमेव जयते, सत्य की ही विजय होगी। किस उपनिषद से ली गई है या किस उपनिषद से लिए गए हैं? चार ऑप्शन, मुंडक उपनिषद, कंठ उपनिषद, ईश उपनिषद या बृहदारण्यक उपनिषद। तो इसमें कौन सा सही है? ये तो सभी जानते होंगे, मुंडक उपनिषद से लिया गया है सत्यमेव जयते, अर्थात सत्य की ही विजय होगी। आठवां बॉल, आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या था? थोड़ा ध्यान से, एमसीक्यू हैं, मल्टीपल आंसर हो सकते हैं। अगर बीपीएससी की तैयारी करते हैं तो उसमें एक ई ऑप्शन होता है जिसमें लिखा होता है इनमें से एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं, उसी में लोग फंस जाते हैं। तो ई ऑप्शन सभी में मान कर चलिए। आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या था? कृषि, पशुपालन, शिक्षा या व्यवसाय? तो हम बता दें आर्यों का जो मुख्य व्यवसाय था कृषि और पशुपालन दोनों था। तो बीपीएससी में जो पांचवा ऑप्शन होता है इनमें से एक से अधिक, वो आंसर हो जाएगा, इनमें से एक से अधिक ई ऑप्शन हो जाएगा, कृषि और पशुपालन। नौवां प्रश्न, ऋग्वेद में संपत्ति का मुख्य रूप क्या था? ऋग्वेद में संपत्ति का मुख्य रूप क्या था? किस रूप में संपत्ति रखी जाती थी? ऑप्शन है गोधन, ऑप्शन बी भूमि, ऑप्शन सी ए और बी दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो चलिए इसको थोड़ा डिस्क्राइब कर देते हैं। ऐसे इसका सही आंसर ए हो जाएगा, गोधन। बी क्यों नहीं? तो बी इसलिए नहीं कि उस समय भूमि का उतना महत्व नहीं था, जनसंख्या बहुत कम थी, भूमि बहुत ज़्यादा था, तो भूमि का उतना महत्व नहीं था। पशुपालन करना पसंद करते थे, हालाँकि कृषि भी करते थे, लेकिन मुख्य रूप पशुपालन पे था। तो आंसर ए। दसवां बाउल, वैदिक धर्म का मुख्य लक्षण इनमें से किसकी उपासना थी? चार ऑप्शन आपके पास, पहला ऑप्शन प्रकृति की, दूसरा ऑप्शन पशुपति की, तीसरा देवी माता की या चौथा त्रिमूर्ति की। त्रिमूर्ति कौन? ब्रह्मा, विष्णु, महेश। तो वैदिक धर्म का मुख्य लक्षण क्या था? इसका आंसर हो जाएगा ए, प्रकृति की पूजा करते थे। जैसे इंद्र को वर्षा का देवता मानते थे, वरुण को समुद्र का देवता। तो प्रकृति के जितने भी रूप हैं सभी की पूजा करते थे, प्रकृति की पूजा करते थे, भूमि की पूजा करते थे, वृक्षों की पूजा करते थे। जैसे वृक्षों में पीपल की पूजा होती थी, केला की पूजा होती थी, तो वन की पूजा होती थी, धरती की पूजा होती थी, जल की पूजा होती थी। तो इसका मुख्य लक्षण था कि ये लोग प्रकृति को पूजते थे। ग्यारहवा प्रश्न, आर्य भारत में बाहर से आए और सर्वप्रथम बस गए थे। तो आर्य भारत में जहाँ से भी आए हों, इनके आने का जो स्रोत है, किस जगह से आए, इस पे थोड़ा डिबेट होता है। कोई कहते हैं मध्य एशिया से आए, कोई कहते हैं ईरान से आए, लेकिन आने का बात नहीं है, भारत में आकर पहले बसे कहाँ, ये प्रश्न है। तो चार ऑप्शन, क्षमा तट में, प्राग ज्योतिष में, पंजाब में या पांचाल में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पंजाब में। आर्य भारत में सर्वप्रथम आकर पंजाब में बसे थे। चलिए बारहवां प्रश्न, वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक कौन है? चार ऑप्शन, कपिल, अक्षयपाद गौतम या उलूक कनाद या पतंजलि। तो पतंजलि का संबंध योग दर्शन से है। इसका सही आंसर उलूक कनाद हो जाएगा। वैशेषिक दर्शन का प्रतिपादन कनाद ने किया था। गौतम न्याय दर्शन से हैं और कपिल मुनि सांख्य दर्शन से संबंधित हैं। तेरहवां प्रश्न, ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्णतः सोम को समर्पित है? तो हम बता दें, जैसा कि ऋग्वेद में टोटल दस मंडल हैं, तो दस मंडल में कौन सा मंडल सोम को समर्पित है क्वेश्चन है, तो नौवां मंडल सोम को समर्पित है। चलिए अगले अगले प्रश्न की ओर। उपनिषद पुस्तकें हैं, किससे संबंधित? धर्म से, योग से, विधि से या दर्शन पे, किस पे आधारित है उपनिषदों में, मतलब चर्चा की विषय क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी, उपनिषद दर्शन पे आधारित है। भारतीय दर्शन का स्रोत उपनिषद है। पंद्रहवा प्रश्न, आरंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित नदी कौन सा है? इनमें से चार ऑप्शन आपके पास, ए सिंधु नदी, बी सुतद्री नदी, सी सरस्वती नदी, डी गंगा नदी। तो इसमें सर्वाधिक किस नदी का वर्णन हुआ है? इसका सही आंसर हो जाएगा ए सिंधु नदी का सर्वाधिक वर्णन हुआ, जबकि सरस्वती नदी आर्यों की पवित्र नदी थी, लेकिन सर्वाधिक वर्णन सिंधु नदी की, सरस्वती नदी की पवित्र नदी है, इसे भी ध्यान में रखा जाए।
सोलहवां प्रश्न, अध्यात्म ज्ञान के विषय में नचिकेता और यम का संवाद जो होता है, नचिकेता को उसके पिता ने दान कर दिया था मृत्यु को, तो नचिकेता ने जाकर यम से संवाद किया था, तो उसी का बात हो रहे हैं है नचिकेता और यम का संवाद किस उपनिषद से प्राप्त होता है? चार ऑप्शन आपके पास, चार उपनिषद का नाम है, इसमें आपको बताना है किस उपनिषद में नचिकेता और यम संवाद का वर्णन किया गया है। चलिए इसका आंसर बता देते हैं, कठोपनिषद। सत्रहवां प्रश्न, कपिल मुनि द्वारा प्रतिपादित दार्शनिक प्रणाली कौन है? अभी अभी शायद तेरहवां क्वेश्चन में हमने इसका चर्चा किया था। कपिल मुनि किससे संबंधित हैं? तो सांख्य दर्शन से कपिल मुनि संबंधित है। इसका सही आंसर बी हो जाएगा, सांख्य दर्शन से कपिल मुनि। पूर्व मीमांस जैमिनी ने, उत्तर मीमांस बादरायण और न्याय दर्शन गौतम मुनि। कपिल मुनि का संबंध सांख्य दर्शन से है। चलिए अट्ठारहवें प्रश्न की ओर, अट्ठारहवां बॉल कितने स्कोर कर चुके हैं? तो चरक संहिता नामक पुस्तक किस विषय से संबंधित है? ऑप्शन आपके पास हैं अर्थशास्त्र, राजनीति, चिकित्सा और धर्म। आप सभी जानते होंगे कि चिकित्सा से संबंधित है चरक संहिता। उन्नीसवां प्रश्न, कर्म का सिद्धांत संबंधित है। कर्म का सिद्धांत यानी कि कहाँ से लिया गया है? दर्शन। भारत में कुल कितने दर्शन हैं बता देते हैं, छह दर्शन हैं। तो न्याय दर्शन से लिया गया है या मीमांस दर्शन से लिया गया है या वेदांत से लिया गया है या वैशेषिक दर्शन से, किस दर्शन से कर्म का सिद्धांत लिया गया है? तो ये लिया गया है बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, बी मीमांस दर्शन से लिया गया है। और मीमांस का प्रतिपादन जैमिनी ने किया था। बाकी न्याय दर्शन के बारे में आप जानते होंगे गौतम मुनि और वेदांत, बादरायण और वैशेषिक कनाद, जो कि पहले प्रश्न में कर चुके हैं। और लास्ट प्रश्न इस 2020 का लास्ट बॉल है, प्रतिलोम विवाह कब माना जाता है? प्रतिलोम विवाह कब माना जाता है? पहला ऑप्शन है जब उच्च वर्ण का पुरुष निम्न वर्ण की स्त्री के साथ विवाह कर लेता है। दूसरा ऑप्शन जब उच्च वर्ण की नारी निम्न वर्ण के पुरुष के साथ विवाह कर लेता है। तीसरा ऑप्शन है जब निम्न वर्ण का पुरुष निम्न वर्ण की स्त्री के साथ विवाह कर लेता है। और चौथा ऑप्शन है जब उच्च वर्ण का पुरुष उच्च वर्ण की स्त्री के साथ विवाह कर लेता है। थोड़ा हार्ड हो गया क्या? मलिंगा का बॉल है, लेकिन फिर भी प्रतिलोम विवाह, चलिए आंसर बता देते हैं। प्रतिलोम विवाह उसे कहा जाता है जब उच्च वर्ण की नारी निम्न वर्ण के पुरुष के साथ विवाह कर लेता है तो प्रतिलोम विवाह कहा जाता है। यानी कि आज के सेंस में देखें तो अगर कोई सरकारी जॉब की लड़की बेरोजगार लड़के से शादी कर ले तो थोड़ा हो जाएगा ना प्रतिलोम विवाह।
और इसका जो विपरीत होता है अनुलोम विवाह, वो ऑप्शन ए है, जब उच्च वर्ण का पुरुष निम्न वर्ण की स्त्री के साथ विवाह कर लेता है तो वो अनुलोम विवाह हुआ और प्रतिलोम विवाह ऑप्शन बी। तो इस प्रकार ये ट्वेंटी ट्वेंटी समाप्त हुआ। अपना अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। चलिए इसमें इतना ही।